नमस्कार दोस्तों, Dear kisan में आपका एक बार फिर स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे ये ये आप देख पा रहे होंगे कि हाथ में क्या है। किसान का सबसे बड़ा शत्रु है फ़िलहाल, यानी कि tiddi. और ये tiddi जो है, हम आज एक पड़ोसी किसान के साथ खेत में उसके गए हुए थे, तो वहाँ पर अभी-अभी हमने देखा कि एक एकड़ के अंदर लगभग मानकर चलो कि पाँच से सात टिड्डियाँ उड़ती हुई दिखाई दे रही थी खेत के अंदर। तो ये tiddi जो है मैंने ज़िंदा पकड़ी है आप लोगों को दिखाने के लिए कि काफ़ी किसान भाइयों के लगातार ये कमेंट आते रहते हैं कि tiddi कैसी होती है, इसका रंग कैसा होता है। हमारे यहाँ पर गुलाबी पिंक कलर की जो है टिड्डियाँ दिखाई दे रही हैं, कहीं कहीं पर पीले रंग की आ रही हैं, तो कहीं कहीं पर भूरे रंग की टिड्डियाँ किसान बता रहे हैं। तो क्या ये सच है कि इतने रंग की टिड्डियाँ हो सकती है? तो जी हाँ किसान भाइयों, ये सही बात है, वो बिल्कुल सही बोलते हैं, क्योंकि tiddi जो होती है ये गुलाबी रंग की भी होती है, भूरे रंग की भी देखने को मिलती है। और ये जो है भूरे और पीले रंग की, येलो कलर की आप देख रहे हैं मेरे हाथ में tiddi है। और इसकी जो पंखे हैं ये जो है धब्बेदार हैं, यानी कि भूरे रंग की जो है राख रंगी कलर की ब्राउन ब्राउन इसकी जो है वो पंखे हैं। इस कलर को आप ध्यान से देख सकते हैं कि जो आगे का हिस्सा है पंखों का और सिर का, ये पीले रंग की है। और ये जो है इसकी पंखों के नीचे से है, यानी कि ये बिल्कुल पैरों के पास का जो हिस्सा है और आधे जो अगले पैर हैं इनका हिस्सा भूरे रंग का है। तो ये इसका कलर होता है नेचुरल, यानी कि इसका फिर कलर दो चार रंग किस प्रकार से ये बदलती है कि जब ये छोटी होती है ना तो इसका रंग होता है गुलाबी, और ये जब तक गुलाबी कलर में रहती है उस समय पर ये अंडे नहीं देती है, तो वो इतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाती है। लेकिन अब जो ये कलर इसके ऊपर आया हुआ है, इसकी पंख जो है वो धब्बेदार हो चुके हैं, तो ये अडल्ट है और ये बहुत ज़्यादा नुकसान आपकी फसल में कर रही है। किसानों को खून के आंसू इसने रुलाया हुआ है। और सरकार की तरफ से जो सहायता, जो मदद किसान को मिलनी चाहिए थी वो नाकाफ़ी है। वो अभी फ़िलहाल जो है tiddi के ऊपर सरकार की तरफ से नियंत्रण होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि टिड्डियों का झुंड लगातार आगे की ओर बढ़ता जा रहा है और किसानों को बर्बाद करता हुआ जा रहा है। खासकर बाजरे और जो इसकी कपास की जो फसलें हैं ना, उसको टिड्डियाँ बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है, इसकी तरफ ज़्यादा तेज़ी से अटैक करती है, क्योंकि इसमें ज़्यादा हरापन होता है और इसको ये आसानी से चट कर जाती है। और इसके अलावा जो ये tiddi है ये एक प्रकार से अडल्ट है, ये जिस खेत में बैठेगी उस खेत में अपने अंडे दे देती है और वो अंडे जो होते हैं पंद्रह बीस पच्चीस तीस दिन में एक प्रकार से जो है ज़मीन से बाहर आ जाती हैं और ज़मीन से बाहर आने के बाद में इसी प्रकार से उड़ने लगते हैं, उनका एक झुंड बन जाता है और फिर वो आगे की तरफ बढ़ जाते हैं और उसी प्रकार से आपकी फसल को नुकसान पहुंचाते रहते हैं।
और इसके अलावा काफ़ी किसान भाइयों को ये भ्रम रहता है, क्या ये मनुष्य को भी नुकसान पहुंचाती है, यानी कि इंसान के ऊपर क्या अटैक करती है। तो आप बिल्कुल ये देख पा रहे होंगे कि मैंने इसको बिल्कुल ही हाथ में पकड़ा हुआ है, लेकिन ये बिल्कुल ही किसी प्रकार से कोई नुकसान नहीं पहुंचाती इंसान को, यानी कि गुटखा वगैरह नहीं बांटती है भाई। जब इसको पकड़ते हैं तो ये किसी प्रकार का कोई कट नहीं करती है, यानी कि कट नहीं मारती है, हाथ को नहीं काटती है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं ये tiddi होती है, ये देख लीजिए, इसकी पहचान कर लीजिए। तो दोस्तों tiddi का ये जो है ज़्यादातर कलर यही देखने को मिलता है, यानी कि पीला और भूरे रंग के धब्बेदार इसकी पंखुड़ियाँ होती हैं। तो ज़्यादातर इसका कलर जो है यही देखने को मिलता है मोस्टली। और इसके अलावा ये टिड्डियाँ जो हैं जिस तरफ से हवा आती है, हवा की दिशा में आगे से आगे चलती जाती हैं, हवा के साथ ये आगे से आगे उड़ती रहती हैं। जब हवा अपना रुख बदलती है तो ये भी अपनी उड़ान को, अपने रास्ते को बदल लेती हैं और हवा की दिशा में ही आगे बढ़ती जाती हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हवा को ध्यान में रखते हुए ये सतर्क रहें कि आपके एरिया में कहाँ पर tiddi आई हुई है। और यदि मैं इस समय पर हरियाणा में tiddi की बात करूं तो इसकी एग्जैक्ट जो लोकेशन है वो जैसे कि हरियाणा का भिवानी डिस्ट्रिक्ट है, भिवानी में तहसील जो है सिवानी है एक, तो सिवानी तहसील के जो है पूरे मानकर चलो कि 10 से 15 किलोमीटर के दायरे में ये टिड्डियाँ पूरी तरह से किसानों की फसल को चपेट में लेकर रखी हुई हैं और यहाँ पर किसानों की फसल को लगातार चौपट करती हुई आगे बढ़ती जा रही हैं। किसान के लिए सबसे बड़ी महामारी है tiddi, कोरोना से भी ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि tiddi जो है किसान के खेत में पड़ती है तो 100% नुकसान खेत के अंदर करके ही उठती है, यानी कि फसल को बिल्कुल ही चट कर जाती है, उसमें फुटाव होने की गुंजाइश मेरे ख्याल से तो ये नहीं छोड़ती है। हो सकता है थोड़ा बहुत फुटाव हो जाए लेकिन पौधा उससे उभर नहीं पाता है। और काफ़ी किसान भाई ये पूछते हैं कि ये tiddi जो है कौन सी दवा से मरती है, कौन से कीटनाशक से मरती है। तो ये विशेष रूप से दो दवाएं इस पर ज़्यादा काम करती हैं। एक तो आपका जो क्लोरोपायरीफॉस आता है वो, और दूसरा इसके अलावा आपका एक जो और आता है डेल्टा मैथ्रिन, इसके अलावा ये साइपरमेथ्रिन से भी मर जाती है। तो दोस्तों इस प्रकार से ये जो है टिड्डियाँ दिखती हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, और नज़दीक से मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ थोड़ी। ये देख लीजिए, ये काटती बिल्कुल है नहीं, और इसका कलर मैंने आपको बताया दो तीन प्रकार का होता है। ये देखिए तीन चार प्रकार का इसका कलर हो सकता है। एक बिल्कुल ही भूरे रंग की tiddi होती है और उसके यहाँ पर ऊपर जो है, यहाँ पर यहाँ पर बीच बीच में, यहाँ से जो बीच बीच में ये भूरे रंग की आपको दिखाई दे रही होगी, यहाँ पर पंखों से ऊपर ऊपर बीच बीच में यहाँ पर एक लाइनिंग होती है भूरे रंग की, यानी कि थोड़े डार्क रंग की लाइनिंग होती है, ब्लैक ब्लैक सी, तो वो भी tiddi ही होती है। कहीं आप सो, आप सोच कर चलो कि इसके यहाँ पर लाइनिंग है तो ये कुछ है और है, लेकिन वो भी tiddi होती है। ये फसल को खाकर कुछ नीचे गिर गई हैं, कुछ फसल के ऊपर बैठ गई हैं, और जो टिड्डियाँ ज़मीन के ऊपर गिरी हुई हैं वो टिड्डियाँ फ़िलहाल वहाँ से अंडे देकर ही उठेंगी। चाहे आप कितना भी शोर शराबा वहाँ पर कर लें, वो बिल्कुल ही नहीं हिल रही। वहाँ पर मैंने एक किसान से बात करी है, तो उस किसान ने हमको यही बताया है कि टिड्डियाँ भाई बिल्कुल भी नहीं उड़ रही हैं, जो ज़मीन पर गिर गई हैं वो बिल्कुल ही टस से मस वहाँ से नहीं हो रही हैं, यानी कि वहाँ से हिल भी नहीं रही हैं और कुछ कुछ टिड्डियाँ जो हैं ज़मीन पर ही रेंग रही हैं और उन्होंने अपने वहाँ पर अंडे देने चालू कर दिए हैं। तो वहाँ पर वो अंडे अभी दे देंगी और 20-25 दिन में वो अंडे जो हैं दोबारा से अडल्ट तैयार हो जाएंगे और वहाँ से वो उसी प्रकार से एक दल के रूप में वहाँ से उड़ जाएंगे और नया टिड्डियों का दल जो है, नया झुंड जो है वो वहाँ से बनकर तैयार हो जाएगा, वहाँ से उड़ जाएगा और आगे किसानों के लिए खतरा पैदा कर देगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने खेत में रहें यदि आपके एरिया में टिड्डियों का अटैक है तो। और वहाँ से मैं आपको शाम को लाइव दिखाने की कोशिश करूँगा। हो सकता है वहाँ पर शायद नेटवर्क की हमारे एरिया में बहुत कमी रहती है तो वहाँ से लाइव नहीं हो पाता है। वैसे मैं ये वीडियो बनाने के चक्कर में नहीं था, मैं आपको यहाँ से लाइव ही दिखाने वाला था, लेकिन यहाँ पर मैंने आपको बताया नेटवर्क की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, इसलिए यहाँ से लाइव नहीं हो पाता है। और यदि नेटवर्क अच्छा रहा तो मैं वहाँ से आपको लाइव दिखाने की कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस आपको बस इतनी ही ये नॉर्मल सी जानकारी देनी थी और जो कि मैंने आपको बता दिया है मोटा मोटी इसके बारे में। तो हो सके तो आज के इस वीडियो के बाद में मैं आपको एक बार फिर से लाइव वहाँ पर मिलूंगा जहाँ पर ये टिड्डियाँ गिरी हुई हैं, जहाँ पर इन्होंने अटैक किया हुआ है। तो वहाँ से जो है लाइव हम जुड़ेंगे और आपको कुछ किसानों से भी मिलाने की कोशिश करेंगे कि किसानों का किस प्रकार से क्या कुछ कहना है, टिड्डियाँ कहाँ से आई और किस ओर गई हैं। तो इसके बारे में भी आपको कुछ बताएंगे कि ये जो है कितनी खतरनाक है, किसानों ने इस प्रकार इसको किस प्रकार से वहाँ से भगाया है। इन सब बातों के ऊपर किसान भाइयों से बात करेंगे, उनकी राय लेंगे ताकि आपको आसानी रह सके। जब ये टिड्डियाँ आपके इलाके में हो सकता है कभी भी आ सकती हैं, तो इसलिए पहले आप एक्टिव अवश्य रहें। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे एक अगली वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, tata, bye bye, take care.